नमस्कार में दिलिव कुमार सेनी आज आपको मार्बल से बनेवे चकले के बारे में जानकरी दे रहो हूं यह देखो वह अग्या फ्राइज के साथ से 25 रुम्ती में राग्या ऊसब प्रायज है तो हम जाती है तो किस दरे के का चकला होता है यह इसके बोल रिंग में राग्या पुरा इसमें एक पीछे की तरफ आप देखेंगे तो इस तरह में बॉक्स कटके पागे लगे होते हैं जिनको पर स्टेंड बोल सकते हैं तो यह आपको 25-30 रुपे के बीस में यह पूरी 20 पीस की एक टिम ने पेकिंग आएगी सर्थ मालब 20 पीस अलग लग तरीके के मालब 20 पीस की पेकिंग आएगी तो यह मार्बल कुमारी पत्तर के बना हुआ कि यह 45 रुपे का निचे से देखेंगे यह गड़ाए का है यह रिंग वाला इसको बोलते हैं कि इसके अंदर कहीं भी जोइंट नहीं है जैसा कि आप देख पा रहें कंप्लीट बिना जोइंट का है यह और एक्टम मजबूत और ठोस है तोस पत्तर है तो इसलिए इसमें यह पंद्र पीस की पेकिंग आएगी सचा इसमें पंद्र रपीस पंद्र रपीस आएंगे मैं इसके अंदर ठीक है सर यह 65 यह 65 रुपीस गया देख पा रहे है क और इसके अंदर कहीं पर भी जोइंट नहीं है मतलब यह बोट के अंदर बनाए हुए है यह इसके अंदर देखो यह वाला साथ रुपे की रेंज गाएगा अच्छा है यह और इसमें वाइट नस आपे अच्छी दिखाए दे रही है और रिंग वाला है जो मसीन से इसकी गड़ाई की हुई है इसके अंदर बिल्कुल सर तो जैसे आप देख पा रहे हैं कि बस अलग अलग वेराइटी के अलग चकले हैं यह जिसे गड़ाई के पीस है यह फुल गड़ाई से किया हुआ है और यह कापी बड़े बोट में बनता है यह मतलब सतर रुपैसे डेट सो 200 चले जाए जैसी वाइट ने ज्यादा गड़ाई का काम होगा वेसा है प्राइज बड़े कि इनकी इसके बादे यह मकराना पिंक फतर अच्छा यह मकराना पिंक के अंदर आप देख पा रहे हैं मकराना के अंदर वाइट के लाएक यह मारबल निकलता है वह है पिंक मकरा पिंक में है और इसके आप देख पा रहे हैं कि यह भी मसीन की राउंडेट गड़ाई के अंदर है और कम्प्लेट एक ही बोट से बनावा पूरा पीस है यह सतर रुपे से चलू है यह सतर रुपे से स्टार्ट हो जाते हैं जो देख नो वाइनो की साइज है और यह आट व अच्छा इसमें डिजाइन का डिफरेंस है इसकी प्राइज में डिफरेंस आरा जैसा में आपको दिखा रहा हूं गोल राउंड में है और इसके अंदर यह आप देखेंगे जो इस टेंड है नीचे वो गोल कटके लगे हुए इसके अदर मलब यह टाइल्स का बनावा है तो मतलब चकले में दो चीजें आपने मैसुस की एक तो टाइल्स होती है जिससे बनावा होता है दूसरा जो बोट से बनावा होता है और तीस ता जो हाथ की गड़ाई से तीन परकार के होते हैं रिंग की प्राइज आपको 30 रुपे से लेके 200 रुपे के बीच में आपको अलगले पर्चेज कर सकते हैं यह बड़ी साइज दस दस की साइज में है और रोल रिंग के अंदर ही है यह वाला भी यह सतर रुपे से लेके 100 रुपे की रेंज के अंदर पढ़ते हैं जैसा भी आपको लेना इसमें दस दस पीस की बोक्स पेकिंग आएगी इसके अंदर यह 9 x 9 का रिंग का चकला है अचा यह बेंग इसाट डेंडिया ही है और इस पहीद अफार्य आप руता है लेकिन यह रोडप अधर ग्रेन जबूट के साथ давно इसके इंदर नवा याइन्च के अंधर के साइज प्रवाइब आपको पचाज या सो पीस तो लेने होते तभी आपको यह वाली प्राइज लगती है जो आपको अलग होती है यह ग्यारा वाइज कि साइज अचाहें ग्यारा विगारे साइज में टायल से बनावा है इसमें इसे इसमें रिंग में बनावा भी मिल दाएगा अचाहीं यह रिंग में भी है और यह टायल में भी है यह 15 एक पेकिंग आएगी अच्छाए इसमें 15 रूपेश्य सच्टावडी बीच मैं आपको पढ़ने वाला है जो आप देख रहे हैं बहुत ही प्याड़ा और ब जो बने वे इनके साथ यह अधिक yeah honestly ऐसे फोड़ेक्ट तो यह आपको सो पीस लेने होते है मेनिह नियुक्त और यह से रिए पास इंप टीन दिखा देता हूं मैं आपको यह उख मी नियके और यह वाइट में गरीन है, और यह फिर यह थे लिग के तो अगर आपको चकले बेला ने इस तरीके का हैंडिकराइब इमाम दस्थि कुंडी का भी होल सेलिंग का ही काम है यह 3x3 की साइज अच्छा तो देखिए इनकी जो इसाइज के साइज के साफ से 50 रुपे की रेंज के आज यह तीन बै तीन की अच्छा और यह 4x4 की साइज ह साइज के साइज के आफ से अच्छा अच्छा सरी इनकी बताथे रही थाके शो मंत्यडेशित आत्रगे लगलेशित् ब्ली तेन व्येस सिकतें और रड़र्करी से और जो दिफेश्व चलिándaly अवेलेबल है non अट्रु यह साइज साइज के साथ इंकी प्राइज भी बढ़ और अपने प्राइज ये ऐसे प्राइज हम बता रहे हैं, यह होल आइटम की है, आपको एक साथ कौनिटेटर में पचास या सोपीस लेने होते हैं, तबी आपको यह प्राइज लगती है, तो आप कभी पी संपर कर सकते हैं, दिलिप सिंग जी से, और इसके बारे में जानकार पाद अगर आपको लगता है तो आप इन से ओर कर सकते हैं तो आप पूरा काम अच्छा तो आप आप अपना पीस देख सकते हूं पेकिंग सकते हूं आपके पास पहुंच सकता है तो दिलिब जी अच्छी जानकार देने के लिए धन्यवाद बढ़को अएदानी कि अपने कि अधने एंकल उग कि करते हैं